नमस्कार, DNX TV अजब गजब में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि मैगी का नाम मैगी कैसे पड़ा। मैगी, जिसे हम 2 मिनट्स नूडल्स के नाम से जानते हैं, आज दुनिया भर में प्रसिद्ध है और यह लोगों का पसंदीदा भी है। भारत में तो इसे चाहने वालों की संख्या अच्छी खासी है। यहाँ तक कि जिन्हें खाना बनाना नहीं आता वो भी झटपट मैगी बनाते हैं और खाकर अपना पेट भर लेते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिस मैगी को आज हम इतना पसंद करते हैं उसका इतिहास क्या है और इसका नाम मैगी ही क्यों पड़ा? यह करीब 123 साल पुरानी कहानी है। वैसे तो भारत में मैगी की कहानी साल 1983 में शुरू हुई थी। नेस्ले इंडिया लिमिटेड ने भारत में मैगी नूडल्स को लॉन्च किया था, लेकिन उससे पहले विदेशों में तो यह खूब प्रचलन में था। साल 1997 में सबसे पहले जर्मनी में मैगी नूडल्स को पेश किया गया था। मैगी नूडल्स बनाने वाले का नाम जूलियस माइकल जोहानस मैगी था। वे स्विट्जरलैंड के रहने वाले थे। उन्हीं के नाम पर मैगी का नाम मैगी पड़ा। इसे बनाने के पीछे की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। दरअसल साल 1884 में जूलियस ने आटे से बने प्रोडक्ट को बेचना शुरू किया, लेकिन उनका ये बिजनेस कुछ खास नहीं चला था। जिसके बाद 1886 में उन्होंने सोचा कि वो ऐसा खाद्य पदार्थ बनाएंगे जो जल्द से जल्द पक जाए। बस यहीं से मैगी की शुरुआत हुई थी। धीरे धीरे जूलियस की मैगी ने बाजार में अपनी पहचान बना ली। उस समय स्विट्जरलैंड की सरकार ने भी इस काम में उनकी मदद की थी। जूलियस ने मैगी के अलावा भी कई तरह के फ्लेवर वाले सूप बाजार में उतारे थे और वे सारे काफी लोकप्रिय हुए थे। साल 1912 तक जूलियस मैगी के बनाए उत्पादों ने अमेरिका और फ्रांस जैसे कई देशों में अपनी पहचान बना ली थी। हालांकि उनकी मौत के बाद मैगी की साख पर थोड़ा फर्क जरूर पड़ा, लेकिन फिर भी कई सालों तक ऐसे ही ये चलता रहा। बाद में साल 1947 में नेस्ले ने मैगी को खरीद लिया, जिसके बाद यह भारत में भी मशहूर हो गया और घर घर की पहचान बन गया। हम आपके लिए इसी तरह से रहस्यमयी बातें लेकर अपने चैनल में आते रहेंगे। आप हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे आने वाली वीडियो के अगली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करिए।